हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे दो कार्ड हैं, कार्ड वन, कार्ड टू। दोनों कार्ड्स में से जिस भी कार्ड में आपकी राशि है, ठीक है, उस हिसाब से आप कार्ड को चुन लीजिएगा। कार्ड वन में अगर आपकी राशि है तो आप चुन सकते हैं, अगर कार्ड सेकेंड नंबर के कार्ड में आपकी राशि है तो आप उसे चुन सकते हैं, ठीक है। उसी के हिसाब से आप इस वीडियो को देखिएगा, इस रीडिंग को सुनिएगा। अगर आपसे कनेक्ट होता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं कनेक्ट हो रहा तो कोई बात नहीं, ज़रूरी नहीं है कि हर बार कनेक्ट हो। तो ये सारी बातें हैं, जो भी आपकी राशि है उस हिसाब से आप देखिएगा कि जुलाई 2021 आपके लिए कैसा है, क्या गाइडेंस है आपके लिए, क्या सलाह है और जो महीना है वो कैसा होगा, ठीक है। उस हिसाब से आपको क्या करना चाहिए जो अच्छा हो जाए आपके लिए, तो वो सब हम देखें हैं इस रीडिंग में। बहुत कुछ पता चला है आपकी रीडिंग में, तो चलिए देखते हैं। और आप बहुत ध्यान से देख लीजिए, इसमें कुछ गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप बस आपको अपनी राशि लेनी है और उसके बाद आपको रीडिंग को सुनना है। अगर आपसे कनेक्ट हो रहा है तो ये आपके लिए है, अगर नहीं हो रहा है तो आपके लिए नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं। जिन लोगों ने भी कार्ड वन की राशि यानी आपकी राशि कार्ड वन में आती है, तो आने वाला जो महीना है ना, कुछ ऐसा है कि अभी भी आप किसी चीज़ में बहुत ज़्यादा डाउट में है। हो सकता है रिलेशनशिप है या करियर है, कुछ तो आप लाइफ में छोड़ना चाहते हैं लेकिन वो आपकी पसंद है, आप उसे रखना भी चाहते हैं और वो चीज़ आपको नुकसान भी कर रही है। हो सकता है रिलेशनशिप में होता है ना, कभी-कभी हम किसी ऐसे रिश्ते में होते हैं, हम सच्चाई जानते रहते हैं कि नहीं इसका कुछ रिज़ल्ट नहीं है, कोई भविष्य नहीं है, फिर भी हम छोड़ नहीं पाते हैं। तो कुछ ऐसा ही होगा आपके साथ भी। आपका मन कह रहा है कि अब ये समय है, सही डिसीजन ले लो और जो अपने लिए बेहतर है उसे चुन लो। लेकिन आप हैं कि अपनी जो भावनाएं हैं, जो एक अटैचमेंट होता है किसी चीज़ से, चाहे वो कोई करियर है या फिर कोई रिश्ता है जो मैं आपको बता रही हूँ वो है, या फिर आप कोई घर बनाना चाह रहे हैं, घर छोड़ना चाह रहे हैं, कोई नया घर, तो कोई ऐसी चीज़ है जो आप छोड़ना चाह रहे हैं, बहुत ज़रूरी है आपके लिए छोड़ना, लेकिन आप नहीं छोड़ पाएंगे। जुलाई का भी समय कुछ ऐसा ही होगा, जो स्टार्टिंग का समय होगा ना, आप बस इसी प्रश्न में अपने आप को परेशान पाएंगे कि क्या करें, कैसे करें और करें या ना करें, मन नहीं मान रहा है, तो ऐसी भावनाएं आपकी रहेंगी। उसके बाद का जो समय होगा आप अपने आप को समझा लेंगे। ऐसा लग रहा है कि जुलाई का महीना आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहने वाला है। आप अपनी भावनाओं पे कंट्रोल करेंगे और डिसीज़न ले लेंगे। अब ये डिसीज़न हर इंसान के साथ अलग-अलग हो सकता है। कुछ लोग के साथ करियर का होगा, कुछ लोगों के साथ पर्सनल लाइफ के लिए कोई डिसीज़न होगा, आप चुन लेंगे। ये लग रहा है मुझे कि आप डिसीज़न ले लेंगे। और फिर उसके बाद थोड़ा सा कहते हैं ना कि बेफिक्र होके आप काम को करेंगे और थोड़ा सा, क्योंकि आपके मन की चीज़ जो थी वो आपको छोड़नी पड़ी, उसके लिए आपको एक गुस्सा भी रहेगा कि ये चीज़ आपकी खुशी थी लेकिन आपने इसको छोड़ा है। तो उसके बाद का जो समय होगा आप थोड़ा सा लापरवाही कहें या फिर फ्री माइंड करके आप काम को करेंगे, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। आप जो कर रहे हैं वो ध्यान दीजिए, क्योंकि हर एक चीज़ का रिज़ल्ट आपको भविष्य में देखने को मिलेगा। हम जो आज करते हैं वही हमारा भविष्य होता है, ये आपको भी पता है, हमें भी पता है। तो इसलिए अपने आप को तकलीफ़ में डालना क्यों, ठीक, ये प्रश्न हमेशा सोचिएगा, क्योंकि जो भी कुछ करेंगे आप ही को फेस करना है, किसी और को इसका ना नुकसान होगा ना फ़ायदा होगा। जो होगा जैसा होगा आपके साथ ही होगा। तो ये बात अपने दिमाग में रखिए हमेशा। जो भी काम कर रहे हैं ना उस पर आप लोगों की सलाह भी लीजिए। ऐसा नहीं है कि आप बेधड़क किसी भी रास्ते पे चलते जाएं। आप देख सकते हैं कि एक इंसान है जो बेधड़क चलता जा रहा है, बहुत सारे लोग हैं जो उसे कहते हैं नहीं रुक जाओ, लेकिन आपको या गुस्सा है या घमंड है या जो भी चीज़ है उसकी वजह से आप नहीं बेफिक्र होके आप चीज़ों को करते चले जाते हैं। तो ये नहीं करना है, क्योंकि इसका जो भी अच्छा बुरा रिजल्ट होगा वो आपको ही मिलेगा। तो क्यों ना अच्छा कार्य किया जाए। आपको बहुत कुछ पता है, आपके अंदर बहुत, कहते हैं ना कि अगर आप स्टूडेंट हैं ना तो बहुत क्षमता है आपके अंदर चीज़ों को अच्छा से अच्छा करने की। मेहनत का आप इतना है ना कि आप मेहनत करें तो क्या कुछ ना पा लें, लेकिन एक होता है ना कि उसको ठीक तरीके से कैसे इस्तेमाल किया जाए। अपनी मेहनत, आपके पास तो मेहनत है, ज्ञान है, सब कुछ है, लेकिन उसको किस तरीके से सही रास्ते पे लगाया जाए, तो वो कार्य आप कीजिए। अपने आप को सही रास्ते पे लेके आइए। अपनी जो आपकी जितनी एनर्जी है ना उसको अपने एक काम पे लगाइए, फोकस कीजिए। आपके लिए अवसर भी बहुत सारे आ रहे हैं। चाहे कोई एक ऐसी चीज़ थी जिसमें आपको असफलता हासिल हुई, आपको लगता है कि दोबारा से उसमें मौका नहीं मिलेगा, नहीं, ऐसा नहीं है, दोबारा से मौका भी मिलेगा। लेकिन ये जुलाई में नहीं होगा, ये जुलाई के बाद का समय होगा। क्योंकि मैंने ये ये मैंने देखने की कोशिश की थी इस कार्ड में कि जो भी आप कार्य कर रहे हैं ना उसको किस तरीके से आप करें जो बेहतर हो। तो ये मौका अगर आप हासिल करना चाहते हैं कि आपको फिर से एक चांस मिले और आप उसमें कुछ अच्छा कर सकें, तो वो आपको अगस्त तक का देखने को मिलेगा। लेकिन जुलाई का समय जो होगा आप फैसला लेंगे और कार्य को करेंगे, कुछ डिसीजन लेने वाले हैं आप जुलाई में, और ये डिसीजन आपकी लाइफ के लिए बहुत बेहतर होगा। क्योंकि आगे का जो कार्ड्स मैंने देखा उसमें ये लग रहा था कि इससे आपको अच्छा फ़ायदा पहुंचेगा। और ये जो समय है वो एक्शन के लिए है, यानी अभी आपको रुकना नहीं है, कार्य करते रहिए, उसका रिज़ल्ट आपको मिलता रहेगा। रुक जाएंगे कोई रिज़ल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। और आपके लिए जो गाइडेंस थी वो इसीलिए था कि आपको रुकना नहीं है और ख़ुद के मन की आवाज़ को सुनना है, ठीक है। खुद को आप देखिए कि आपका दिल क्या चाहता है, आप खुद क्या चाहते हैं। जब तक इस चीज़ को आप क्लियर नहीं करेंगे ना कि आपकी खुशी किस में है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि आपने जो खुशी आपको लगता है इस चीज़ में मेरी खुशी है तो जीवन भर उस चीज़ में खुशी मिले। हो सकता है कभी उसमें आपको गम भी मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये आपकी खुशी है, ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान में लगाना है कि देखिए ये चीज़ मेरी खुशी है तो मैंने इस कार्य को किया, उससे मुझे फ़ायदा हुआ, फिर नहीं हुआ, तो ये मतलब नहीं है कि वो चीज़ आपकी बेकार थी। तो अपनी खुद की आवाज़ को सुनना है और उस हिसाब से कार्य को करना है। साईं बाबा के कार्ड्स के संदेश भी बहुत अच्छे थे आपके लिए। प्रकाश बनिए, औरों के जीवन की आशा बनिए और भरोसा बनिए। स्वयं के लिए बस कुछ नहीं करना, आपका फैमिली है, आपके अपने हैं जो आपसे कुछ उम्मीदें रखते हैं, उनके लिए भी आपको कुछ करना है। आप प्रकाश बनिए। हो सकता है कि आप जितना लोगों का भला करते हैं, लोग कभी भी उसकी कहते हैं ना तारीफ़ नहीं करते हैं और ये कहते नहीं हैं कि आपने किया, कोई बात नहीं। प्रकाश भी बहुत सारे लोगों को रोशनी देता है ना, फिर भी उसे कभी किसी ने कहा नहीं, ना उसने कभी किसी से कुछ उसके बदले लिया। तो ये चीज़ हमेशा रखिए, उम्मीद बस अपने आप से कीजिए कि बेहतर से बेहतर आप कर सकें, लेकिन किसी और से उम्मीद मत रखिए। अगर रखेंगे तो हो सकता है कि आपको तकलीफ़ हो। दूसरा संदेश ही बहुत अच्छा आपके लिए आया, करुणा। पशु पक्षी के प्रति दया भाव रखिए, अन्न दीजिए। तो ये कार्य आप करते हैं, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं करते हैं तो करना स्टार्ट कर दीजिए और लोगों को सलाह भी दीजिए कि वो कार्य को करें। बहुत ही अच्छा कार्य है, मुझे उम्मीद है कि आप करते होंगे, आप बहुत सारे लोग करते भी हैं। तो आज की जो ये रीडिंग थी ये था जुलाई के लिए। तो जुलाई का जो महीना आपका होगा वो कुछ इस तरीके का होगा। स्टार्टिंग में बहुत कंफ्यूज रहेंगे, आप चाह रहे हैं डिसीजन लेना लाइफ में तो बिल्कुल लीजिए, क्योंकि गाइडेंस में यही था कि आप एक्शन तो लीजिए, तभी जीवन में कुछ बदलाव आएगा। और अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर इसका ये बदलाव जो है वो आपको अगस्त तक देखने को मिल जाएगा। अगस्त सितंबर तक का जो समय होगा ना, जिसे हम ठंडी का मौसम कहते हैं। अब आपके जगह जब भी ठंड का मौसम स्टार्ट होता समझ जाएगा आपकी लाइफ का एक नया स्टार्ट होगा। लेकिन उसके लिए आपको अभी कुछ करना होगा। अगर अभी आप कुछ करते हैं तो ही आपको वो समय देखने को मिलेगा, नहीं तो अवसर तो आएगा लेकिन आप उसका लाभ नहीं ले पाएंगे। अगर आपको लाभ भी चाहिए अवसर के साथ तो फिर आपको इस समय एक्शन लेना ही होगा, ठीक है। अब अगर आप डिसीजन लेने का सोच रहे हैं बहुत समय से और आप ज़रूरी है डिसीजन लेना, और आप समझ भी रहे हैं कि रिलेशनशिप में अब कुछ अच्छा फ्यूचर नहीं है। देखिए हर इंसान का जो रिलेशनशिप क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है, हर इंसान को पता है कि उसका क्या रिजल्ट हो सकता है, ठीक है। तो आप अपने मन की आवाज़ को सुनिए। आपकी आवाज़ जो होती है ना, मन की आवाज़ जो कहते हैं ना हम, आत्मा की जो आवाज़ होती है वो हर पल हमें गाइड कर रही होती है, लेकिन हम नहीं सुनते हैं। अगर हम सुनने लगे ना तो यकीन मानिए कभी जीवन में प्रॉब्लम फेस करना ही ना पड़े। पढ़ना तो, करना तो पड़ेगा। देखिए प्रॉब्लम्स तो जीवन में आती रहती हैं, लेकिन जो उसकी वजह से हम रुक जाते हैं जीवन में, इतना ज़्यादा कभी-कभी तो ऐसा होता है कि लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो वो सब कुछ आपको झेलना नहीं पड़ेगा अगर आप अपनी आत्मा की आवाज़ को सुनते हैं। हर पल हमें गाइड करने के लिए हमारा मन है, वो गाइड करता रहता है, लेकिन हम सुनते नहीं हैं। हम नहीं चाहते हैं, हम बस वही चीज़ देख रहे होते हैं जो सामने हमें खूबसूरत लग रही होती है, सुकून मिल रहा होता है, बस उसी सब चीज़ों को सोचते रहते हैं। तो ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब। तो आपने चुना है कार्ड नंबर टू, आपने चुना नहीं है, आपने अपनी राशि को चुना। अगर आपकी राशि कार्ड नंबर दो में थी तो चलिए देख लेते हैं क्या आपके लिए है जुलाई 2021 में। सबसे पहले तो जो कार्य आप कर रहे हैं बहुत सही कर रहे हैं, आप बहुत ही फ्री माइंड से किसी कार्य में लगे हुए हैं, रिलेशनशिप में भी हैं तो बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं अपने पर्सन की एक्टिविटी पे, और वो इंसान आपसे रियल प्यार करता है या नहीं करता है इस पे भी आप ज़्यादा ध्यान नहीं देना, बस जो आपका पल है कि उसको एंजॉय कर रहे हैं, वर्तमान में आप जी रहे हैं, खुश हैं। लेकिन आपके लिए एक छोटी सी सलाह है, अगर आप माने तो सबसे पहले तो आप जो कर रहे हैं बहुत अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, कोई इसमें खराबी नहीं है। फ्री माइंड से अगर लाइफ को जिया जाए तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत तब आती है जब आप आंखों पे पट्टी बांध के चलते हैं, ठीक है। अगर चीज़ें आपको दिख रही हैं सामने तो आप उसे देखें, ठीक है, हर चीज़ को समझें, समझ के चलेंगे जीवन में तो कभी भी आपको ऐसी स्थिति का सामना नहीं करना पड़ेगा जहां आपको लगने लगे कि कुछ बचा नहीं, ठीक है। तो लोगों की सुने, अपने दोस्तों की सुने, कोई सलाह देता है तो उनकी सुने। आपने करियर भी चुन लिया है और आप चल भी रहे हैं उसमें, अच्छे खासा आपने पढ़ाई भी कर रहे हैं, लेकिन आप क्या सही डायरेक्शन में पढ़ाई कर रहे हैं, क्या आप अपनी मेहनत को सही डायरेक्शन में लगा रहे हैं? बहुत सारे लोग ऐसे भी मुझे लग रहे हैं जो अभी एकदम से लाइफ को बस छोड़ के रखा है आपने, बस फ्री हो गए हैं, बस कुछ नहीं, बस एंजॉय कर रहे हैं जीवन को। अच्छी बात है, जीवन को एंजॉय भी करना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ हमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिस पर ध्यान भी देना चाहिए, क्योंकि अगर वक्त निकल जाता है तो बहुत ज़्यादा कष्ट होता है आगे चलकर। करियर में अगर आप कुछ करना चाहते हैं, कुछ जॉब करना चाहते हैं, कुछ बेहतर करना चाहते हैं, तो फिर आपको अपने करियर पे भी ध्यान देना होगा। आपके लिए जो गाइडेंस के कार्ड्स है वो यही बता रहे हैं कि आपको अपनी एनर्जी का इस्तेमाल कीजिए। आपकी जो एनर्जी है पढ़ाई की, जो आप कहते हैं ना कि बच्चे कभी-कभी बहुत तेज़ होते हैं पढ़ने में, लेकिन वो ध्यान लगाते नहीं हैं, तो आपका भी कुछ यही हाल है कि आपके पास बहुत पावर है, आप चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं लाइफ में। अगर आपने कोई करियर चुना है तो उस पर टॉप कर सकते हैं, अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें इतनी ऊंचाई पे पहुंच सकते हैं कि उसका वहाँ तक कोई पहुंच ना सके। लेकिन गलती वही हो रही है ना कि अभी आपको ऐसा लग रहा है कि हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, हम कर लेंगे, क्योंकि आपको अगर मैं ये कहूँ कि जो कुछ ज़्यादा ही आपको अपने ऊपर ओवर कहते हैं ना, ओवर कॉन्फिडेंट, वो चीज़ है, अगर ये ज़्यादा हो जाती है तो ये आपके लिए घातक है। इससे ना किसी को दिक्कत होने वाली है, किसी और को, इससे जो भी होगा वो आपको ही होगा। तो इसलिए बेहतर होगा कि जो भी कार्य आप कर रहे हैं उसको ध्यान से करें। आगे चल के जो जुलाई का महीना है, आपको जो दस तारीख के बाद का समय जो होगा, कुछ ऐसा होगा कि आपको खुद ही ये एहसास हो जाएगा कि आप जो कार्य कर रहे हैं उसको गलत है और शायद आप गलती कर रहे हैं। तो ये एहसास भी आपको जुलाई के महीने में ही हो जाएगा। समय जो होगा वो दस तारीख के बाद का होगा। स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा समय अपना ऐसे ही बस जीवन को एंजॉय करेंगे, अच्छी बात है। उसके बाद का जो समय होगा, ऐसा लग रहा है कि जो लगभग बीस तारीख के बाद का समय बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। आपको जिस चीज़ का इंतज़ार है वो चीज़ आपके लाइफ में होगी, वो बीस तारीख के बाद का समय है। और सबकी लाइफ में अलग अलग हो सकता है, कुछ लोग जॉब वाले होंगे, कुछ लोग बिजनेस वाले होंगे, तो ये उन लोगों के हिसाब से चीज़ों को आप देख लीजिए। अगर आप हाउस वाइफ हैं और आप इस वीडियो को सुन रही हैं, तो अगर आप किसी चीज़ का इंतज़ार कर रही हैं तो ये बीस तारीख के बाद का समय है जब आपको वो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा लगने लगेगी कि हाँ सही है। लेकिन वो सब चीज़ अगर मैं कहूँ जो कुल मिला के अगर मैं देख रही हूँ उस रीडिंग को, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप कुछ पाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अपनी मेहनत को इस्तेमाल करना पड़ेगा। बैठे बिठाए कुछ नहीं होने वाला है यहाँ पे, ठीक है। सब कुछ है आपके पास, मेहनत करने के लिए है, सब कुछ है, लेकिन सही डायरेक्शन में उसको कैसे इस्तेमाल किया जाए ये नहीं है। तो इसके लिए आपको इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है। आप जो भी कार्य कर रहे हैं उसके बारे में आप अच्छे से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करें, ठीक है। अगर आप कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, कोई पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं, कोई नई जॉब की तैयारी में हैं, तो सबसे पहले आपको उस उस विषय में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। जानकारी जब आपको उस चीज़ की हो जाए, उसके बाद आपको स्वयं से ये चीज़ पूछनी चाहिए कि क्या आप तैयार हैं जीवन में इस चीज़ का स्टार्ट करने के लिए। हो सकता है रिलेशनशिप में अगर आप जा रहे हैं जिस पर्सन के साथ, अगर आप उस इंसान के बारे में सब कुछ नहीं जानते हैं, या फिर देखिए प्यार सोच समझ के तो नहीं किया जाता, ये तो बिल्कुल सही बात है, वो तो भाई हो जाता है। लेकिन आप किसी रिलेशनशिप में अगर शादी के लिए आप देख रहे हैं, मान लीजिए बहुत सारे लोग होंगे, तो यहाँ आपके लिए यही सलाह आ रही है कि पहले आप बहुत अच्छे से छानबीन कर लें, क्योंकि हो सकता है कि वो इंसान कुछ ऐसा हो जो आपको आगे चल के दिक्कत करे। तो ये कार्ड में था इसलिए मैंने आपको बता लिया कि इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना है, आपको देखना है जो भी कार्य में आप आगे बढ़ रहे हैं वो चीज़ आपके लिए सही है या नहीं सही है। उसके बाद स्वयं से पूछना। अगर आप कोई फैसला लेना भी चाह रहे हैं, जीवन में कुछ नया स्टार्ट करने जा रहे हैं, वहाँ पे भी आपको अपने आप से ये पूछना है क्या आप तैयार हैं इस चीज़ के लिए, ठीक है। भरोसा और आस्था, साईं बाबा के जो कार्ड थे वो भी बहुत अच्छे आए थे आपके लिए। धैर्य रखिए, धीरे धीरे, आपके पास उत्तर ना हो तब भी इंतज़ार कीजिए। तो यहाँ अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो बस आपको इंतज़ार करना है, भरोसा अपना बनाए रखना है। तीन सी आई है आपके लिए, इसका आपने कई बार सुना होगा, कट क्लियर कैंसिल। सबसे पहले तो अपनी जो समस्याएं होती हैं ना उसको छांटें। कभी कभी ऐसा होता है इंसान ना कंफ्यूज ही रहता है ये कुछ लोग होते हैं ना कि मतलब ये भी दिक्कत है, वो भी दिक्कत है, वो भी दिक्कत है, लेकिन उन्हें सच में ये नहीं पता होता कि उनकी मेन दिक्कत है क्या, जिसे वो दिक्कत समझ रहे होते हैं असल में वो दिक्कत होती ही नहीं है, ठीक है। और जिनको जिस चीज़ को वो नहीं समझ रहे होते सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनकी वही होती है। तो ये चीज़ आपके लिए भी है कि आप कंफ्यूज हैं, तो सबसे पहले अपने जीवन से आपको कन्फ्यूज़न को ख़त्म करना पड़ेगा। जिस दिन आपकी लाइफ से कन्फ्यूज़न ख़त्म हो जाएगी ना, उस दिन बस आपकी लाइफ में अच्छा चीज़, कहते हैं ना, अच्छा समय, वो स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जुलाई की रीडिंग है, जुलाई में 2021 जुलाई, ठीक है, 2021 का ये जुलाई का महीना है जो स्टार्ट होने जा रहा है। तो आप देख सकते हैं। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब। अगर चीज़ें आपसे कनेक्ट हुई हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था आपको कि सबके साथ कनेक्ट नहीं होगी, जिनके साथ भी कनेक्ट हो वो अच्छी बात है, नहीं हो रही कोई बात नहीं है, क्योंकि अभी पूरा जुलाई बाकी है और रीडिंग का जो टॉपिक है वो घुमा फिरा के आपकी लाइफ के हिसाब से आता ही रहता है, चाहे वो करियर से हो, चाहे वो पर्सनल रीडिंग हो, या फिर पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई रीडिंग हो, या फिर मैरिज लाइफ, जो भी हो, टॉपिक तो बहुत सारे आते हैं जो आपकी लाइफ के बारे में ही आपको कुछ ना कुछ सलाह दे के ज़रूर जाते हैं। देखिए अगर इन सब चीज़ों पे आपको विश्वास है तो ये चीज़ें आपके लिए हैं, अगर नहीं है तो बिल्कुल आपके लिए नहीं है। बस एक छोटी सी यही बात है, क्योंकि अक्सर मैंने एक दो कमेंट ऐसे पढ़ते हैं जिसमें लोग को लगता है कि मैम क्या ये सच होता है, तो उन लोगों को बस इतनी सी बात है। देखिए जब जिस दिन आपको विश्वास हो जाए उस दिन आपके लिए सही है, लेकिन अगर आपको विश्वास नहीं है तो बिल्कुल भी आप इस गाइडेंस पे मत चलिए, ठीक है। और जिनको विश्वास है वो अगर इस गाइडेंस पे चलते हैं तो यकीन मानिए जीवन बदल जाता है। आपके लिए जो गाइडेंस था वो यही था कि आपको अपने कार्य को करना है, एक्शन लेना है, इन्फॉर्मेशन पहले कलेक्ट करनी है, जो भी चीज़ आप लाइफ में करने जा रहे हैं, फिर स्वयं से पूछना है कि क्या आप तैयार हैं। आप किसी रिलेशनशिप में जा रहे हैं तो उसके लिए है, कोई नई पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं उसके लिए, आप कोई जॉब चेंज कर दिए हैं तो उसके लिए है। तो ये हर उस चीज़ के लिए है जो अभी आपकी लाइफ में चल रही है, अभी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके दिमाग में वो सोच चल रही है, उसके लिए इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करिए उसके बाद, ठीक है। यहाँ पे एक ये भी दिखा रहा है कि जो भी कार्य है वो आपको आपकी मेहनत से मिलेगा और मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। जब आप ये कार्ड देखते हैं तो इसमें ये दिखता है ना कि इसमें बहुत ज़्यादा आपको मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत आप करेंगे तो उसमें आप सफल भी हो जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप मेहनत कर रहे हैं तो आप सफल नहीं होंगे, मेहनत करेंगे सफल भी हो जाएंगे, उसका आपको बहुत अच्छा बेनिफिट भी मिलेगा। अगर ये सारा कार्य आप करते हैं तो यकीन मानिएगा जुलाई के 20 तारीख के बाद जो चीज़ आप चाह रहे हैं कि ये चीज़ आपकी लाइफ में हो वो आपको देखने को मिलेगी। आपको वो कहते हैं ना कि मौका मिलेगा लाइफ में, जो आप मौका खोज रहे हैं नहीं मिल रहा है आपको तो वो मिलेगा आपको। उम्मीद करते हैं आपको ये रीडिंग पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कमेंट सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।